आपका सौगत करता हूँ आपके अपने चैनल शीशा है त्रीजिक्स्टी में आपके लिए बहुत ही इस्पेशल है उन लोगों के लिए जो ट्रेवल करते हैं वो चाहते हैं कि हम उकका ट्रेवलिंग के साथ नहीं पने लेके जाए और उकका पीए और इन्जॉय करें लेकिन उन्हें प्रॉब्लम होती हुपका कैरी करने से टूर जाता है बहुत सारी प्रॉब्लम होती, डिफिकल्टी होती, तो आज मैं एक ऐसी चीज आपको दिखाने वाला हूँ, जो आप अपने ट्रेवल में इतनी सी अपने साथ ले जाएंगे, और एनी बॉटल के अंदर, वहाँ पर आपको Pepsi, Coca-Cola, किसी विस्की की बॉटल में, या कोई प्ल चीजे के अंदर आपको तीन चीजे मिलेंगी, 1, 2 and 3, यह तीन चीजे एक खुब हो, आपने इसमें इस प्रकार से इसे फिट करना है, राइक दिस, और इस सेम कलर की प्लेट आपने यहाँ पे लगानी है, और फिर उसके बाद में, जैसा यह उपका में आपके लिए तयार करके रखा हुआ है, यह देखिया, आप शेंपियन की बॉटल है, और शेंपियन की बॉटल आपको कहीं पे भी अवेलेबल हो जाएगी, शेंपियन, विस्की, एनी बॉटल, आपने इसको इस प्रकार से लगाया, और चिलम आपने इहाँ पर लगाई, आपको केरना अपने साथ में एक हुबो, एक चिलम और एक होस, पाइप, तो फ्रेंट्स हुबो के की हेल्प से आप आउट्डोर में, पिकनिक में, एंड ट्रेवल में, कहीं पे भी फुक्य को बहुत अच्छे से आप इंजॉय कर सकते हैं, और आज मैं आपको बताऊंगा, हुबो के के अंदर अलफकर एंड शीशा 360 की मिक्सिंग, अलफकर का पीच, मिंट एंड शीशा 360 का पान मसाला, आज मैं आपको इनकी तीन की मिक्सिंग बताऊंगा, और इसमें बहुत अच्छी फ्रेग्नेंट्स और फ्लेवर का आनन्द हम उठाएंगे, तो लेट्स स्टार्ट, तो और ध्यान रखना है, आज चॉपिंग बोर्ट का इस्तंबाल इसलिए करा है कि कुछ डिफरेंट्स आपको आज कटिंग बताएंगे, और 10% अलफकर का मिंट, गोल्डन फ्रेंच मुलैसिस, शीशा 360, लेना हमें 20% पान मसाला, 20% पान मसाला, गोल्डन फ्रेंच मुलैसिस, देखिए आप फ्रेंच तोबैको है, और वेरी गुड इम्पोर्डेट फ्लेवर, यू कन से लाइक दिस, तो दोस्तों, अब हम इन तीनों फ्लेवर को बहुत ज्यादा चॉप नहीं करना है, क्योंकि अगर आप बहुत ज्यादा चॉप करेंगे, तो वो फिर अपना पानी छोड़ेगा, फ्लेवर और निचे चला जाएगा, तो अब हम हमारा अमेरिकन पनल बाउल बरते हैं, यह देखिए इस प्रकार से, भरते से में एक खुले हाथ से बरें, यह देखिए आप इतना बरने के बाद में इसे दबाईये मत, हलका हलका सा फुश करिए, और यह आपकी चिलम रेडी हो गई, और अब हम लेंगे, सिल्वर फॉयल, लगाएंगे, मैट पार्ट जो है, वो हमें उपर रखना है, इस प्रकार से, यह दे तो टोटल सिक्स्टी होल हमने एप्रोप्सिमेट कर दी है, यह देखिया इस प्रकार से, और अब हम चार्कोल इस्तमाल करेंगे, वैसे दोस्तों आपको कोकोनेट चार्कोल ट्रेवल में इस्तमाल नहीं करना है, क्योंकि वो जलने में सीड़ी या होट प्रेट का जरूत प कर सकते हैं, वो तुरंट दस सेकंड में जल जाता है, और एक घंटे तक अलचान का फोलो चारकोल रहता है, हमारी चिलम है तयार और हमारा हूब हुक का भी है रेडी, तो देर किस बात किये दोस्तों, चलो चलते हैं, इंजॉय स्मॉक! तो दोस्तों आपने देखा किस प्रकार से हुब भूखके में मैंने इंजॉय किया, तो आपकी बारी है, हुब भूखके को भाइ करिए और इंजॉय करिए, और एक और दोस्तो बात, ये पाइप बिल्कु लेटेस निई है, इसके अंदर एक खासियत है, लाइट है, जब आप अंधेरे में पिएंगे तो यह लाइट आपको 7 प्रकार के लाइट इसके अंदर दिखेंगी और यह लाइट बहुत ही जोड़दार दिखती जब हम इसमोक करते हैं देखिए आप इस प्रकार से मैंने इसमें 4 कोकोनट कोल लगाया है शीशातुरी 60 के आप इसमें पोलो चारकोल अलशान का लगाईए क्यों वो इंस्टेंट जलता है आपको ट्रेविलिंग के समय पे कोई भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी सिर्फ एक लाइटर से वो जल जाएगा इंस्टेंट तु पर जरूर जाएगा वहां पर आपको सारी चीज अवेलेबल होंगी और इस वीडियो को शेर एंड सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करिएगा और अगर आप चाहते हैं कि नए ने प्रोड़क्ट आपको दिखते रहें तो शीशा 360 ओफिशल को फॉलो जरूर करें तो द झाल